नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह Anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम घटाना का सवाल करेंगे, हासिल रहित घटाना का सवाल करेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलो हम अपनी पाठशाला शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। अब ये कितना है बच्चों? पाँच। और ये कितना है? दो। ये पाँच है तो हम पाँच लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब हमें कितना कम करना है? घटाना मतलब कम करना। दो, तो दो को हम कट कर देंगे। एक, दो। अब कितना बच गया? चलो गिनो। एक, दो, तीन। तो देखो यहाँ पे तीन लिखा है। अब चार के नीचे कुछ नहीं है तो चार को हम ऐसे ही लिख देंगे। पांच के नीचे कुछ नहीं है तो पांच हमने ऐसे ही लिख दिया। अब ये दूसरा सवाल, ये कितना है? नौ। तो हम नौ लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। अबे हमें कितना कम करना है? आठ। तो आठ हम काट देंगे। चलो काटते हैं बच्चों। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ हमने काट दिया। अब कितना बचा? एक। तो एक हम यहाँ पर लिख देंगे। अब ये कितना है? चार। तो चार लाइन खींचो। एक, दो, तीन, चार। ये कितना है? तीन। तीन कम कर दो। एक, दो, तीन। कितना बच गया? एक। तो हम यहाँ पे लिख देंगे एक। अब ये कितना है? सात। तो हम सात लाइन खींचेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। अब सात के नीचे कितना है? चार। इसका मतलब हमें सात में से चार को कम कर देना है। तो चलो हम कम कर देते हैं। एक, दो, तीन, चार। ये चार हमने कम कर दिया। अब कितना बचा गिनो। एक, दो, तीन। तो हम यहाँ पे लिख देंगे तीन। अब अगला सवाल देखो बच्चों, ये कितना है? तीन। तो बच्चों इसको आप उंगली पे भी कर सकते हो। तीन उंगली निकाला। अब कितना कम करना है? दो। एक, दो। दो कम कर दिया, कितना बचा? एक। तो हम यहाँ पर एक लिख देंगे। अब ये कितना है? पांच। और ये शून्य, पांच में से शून्य जाएगा तो पांच का पांच ही आएगा। अब ये कितना है? आठ। तो आठ उंगली, ये पांच उंगली और ये तीन उंगली हो गई आठ उंगली। अब हमें इसमें से दो कम करना है। एक, दो। कितना बच गया गिनो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो हम यहाँ पे लिखेंगे छः। ठीक है।
अब आगे देखो बच्चों, ये सवाल सात है तो हम सात लाइन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। ये कितना है? चार। चार कट कर दिया, एक, दो, तीन, चार। कितना बच गया? एक, दो, तीन। तो बच्चों, आप लाइन खींच कर भी कर सकते हो, उंगली पर भी कर सकते हो। एक और तरीका है, देखो वो भी मैं आपको बताती हूँ। ये कितना है? तीन। तीन में से एक कम करना है, ठीक है? तो तीन उंगली निकालेंगे और एक कम कर देंगे। तीन उंगली निकाला, एक कम कर दिया, कितना हो गया? दो। ये कितना है? दो। दो उंगली एक कम हो गई तो कितनी बची? एक। तो यहाँ पर एक लिख देंगे। अब ये कितना है बच्चों? छह। तो छह लाइन खींचते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। छह के नीचे कितना है? तीन। तो तीन कट कर देंगे। एक, दो, तीन। कितना बच गया? एक, दो, तीन। बच्चों, आप ऐसे भी कर सकते हो। अभी छह हमने छह लाइन खींचा, तीन लाइन कट कर दिया, तीन बच गए। अभी छह में से तीन जाना है तो तीन के आगे आप गिनती गिनिए, छह आ जाएगा तो रुक जाइए। तीन के आगे चार, पाँच, छह। कितनी उंगली बच गई? तीन। देखो उत्तर तीन आ गया। अब छह के नीचे कुछ नहीं है तो छह हम ऐसे ही लिखेंगे। तीन के नीचे कुछ नहीं है तो तीन हम ऐसे ही लिख देंगे। ठीक है? अब ये है पाँच। पाँच में से पाँच गया, ये पाँच उंगली है, पाँच उंगली कट हो गई, एक, दो, तीन, चार, पाँच, शून्य, कुछ नहीं बचा। अब पाँच में से तीन गया, पाँच उंगली है, तीन कट कर देंगे, एक, दो, तीन, कितना बच गया? दो। तो हम यहाँ पे लिख देंगे दो। अब चार के नीचे कुछ नहीं है तो चार को हम ऐसे ही लिख देंगे। ठीक है, अगला सवाल देखो बच्चों, ये कितना है? पाँच। पाँच में से पाँच गया, कुछ नहीं। ये देखो पाँच उंगली है, पाँच उंगली कट कट कर देते हैं, कम कर देते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। कुछ बचा आपके पास? नहीं, कुछ नहीं है, उसका मतलब शून्य। अब पाँच में से एक गया, पाँच उंगली निकाला, एक उंगली कम कर दिया, कितना बच गया? एक, दो, तीन, चार। तो हम यहाँ पे लिख देंगे चार। अब ये कितना है? नौ। तो हमें नौ उंगली निकालना है। ये देखो ये पाँच और ये चार, नौ। अब हमें कम कितना करना है? चार। एक, दो, तीन, चार मैंने कम कर दिया, कितना बचा? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो हम यहाँ पे लिख देंगे पाँच। ठीक है, अब ये कितना है? नौ। तो ये देखो ये हमारी नौ उंगली, ये पाँच उंगली और ये चार, नौ उंगली। अब नौ में से हमें तीन कम करना है, एक, दो, तीन। कितना बच गया गिनो? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो हम यहाँ पे लिखेंगे छः।
अब कितना है? नौ। तो ये देखो नौ उंगली वापस से हो गई। अब दो कम कर दो, एक, दो। कितना बच गया? चलो गिनो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। हम यहाँ पे लिख देंगे सात। नौ में से दो कम होगा तो सात हो जाएगा। अब आठ में से पाँच कम करना है तो सबसे पहले हम आठ उंगली निकालेंगे। अब इसमें से हमें पाँच उंगली कम करना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये कम हो गई। कितना बच गया? एक, दो, तीन। तो हम यहाँ पे लिख देंगे तीन। ठीक है? आगे देखो। आठ। आठ में से चार गया। ये आठ उंगली हो गई। अब इसमें से चार उंगली कम करना है। एक, दो, तीन, चार। अब कितना बच गया? एक, दो, तीन, चार। तो हम यहाँ पे लिख देंगे चार। आठ में से चार हम कम करेंगे तो हमारा उत्तर आएगा चार। अब ये पाँच है तो ये पाँच उंगली चार कम कर दो। एक, दो, तीन, चार। कितना बचा? एक। हम यहाँ पर एक लिख देंगे। अब इस चार के नीचे कुछ नहीं है तो हम चार का चार ही लिखेंगे। ठीक है बच्चों? तो बच्चों, आज की पाठशाला में हमने क्या किया? हासिल रहित घटाना के सवाल किए हैं। मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अगर आपको मेरा चैनल पसंद है, अगर आपको मेरे द्वारा सवाल किया हुआ समझ में आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद। Thank you for watching.